आ, किसान भाइयों, खास करके आ, जैसे हमारी प्रवृत्ति होती है किसान भाइयों आपकी कि आप खाद्यान्न फसलों की उत्पादन आप अच्छे एक नंबर की जो हमारी खेत होती है उसमें आप करते हैं। तो जैसे कि चारा की जो उत्पादन है आप दो से तीन नंबर की जो आपके खेत हैं तो जो जैसे टार भूमि की क्षेत्र है तो वहाँ पे आप इसको जहाँ अगर सिंचित व्यवस्था हो तो इसमें क्या होती है, चारा में क्या होती है कि एक मतलब सीजनल एक वर्षीय भी होती है और बहुवर्षीय भी होती है। तो आप इसमें जैसे बात करें बहुवर्षीय पौधों में चारा की में, तो उसमें क्या है कि आपकी हाइब्रिड नेपियर ग्रास आ जाती है, आपकी गुना घास आ जाती है, आपकी पारा ग्रास आ जाती है या फिर स्टाइलो ग्रास आ जाती है। तो यह बहुवर्षीय है। खास करके जो हम हाइब्रिड नेपियर की बात किया तो हाइब्रिड नेपियर भी आपके पास ये सुविधा हो जाती है कि आप एक बार इसको लगाते हैं तो ये आपकी दो से तीन सालों तक आप उस खेतों से, जो मैंने कहा कि आपकी टार क्षेत्र भी है तो उसमें भी आप लगाएं। और यह अगर आपकी सिंचाई की व्यवस्था हो तो आप जब भी कटाई करते हैं तो कटाई के बाद फिर उसमें आप यूरिया का छिड़काव करके और फिर आप एक वर्ष में पाँच से छः कटिंग आप ले सकते हैं। और खुद जैसे हम ज्वार की बात करें तो ज्वार में भी जैसे कि हमारी जैसी फ्लावरिंग आती है तो फ्लावरिंग से पहले इसको हम साठ से सत्तर दिन में हम काट लेते हैं और यह भी बहुत हमारे लिए अच्छा है। ये भी जैसे टार क्षेत्र के लिए काफ़ी उपयुक्त होती है ज्वार की खेती। और जैसे हम बाजरा की बात करें तो बाजरा भी बहुत ही अच्छी हमारी चारा की फसल है किसान भाइयों। तो बाजरा भी क्या है कि आप इसको अगर आप लगाते हैं तो यह बहुत कम समय में 50 से 55 दिन में भी आपको पहली कटाई दे देगी। और बाजरा की जैसे आप चारे के लिए कर रहे होते हैं तो आप यह करें कि फ्लावरिंग से पहले इसको आप ज़रूर काट लें, क्योंकि जब हम इसकी फ्लावरिंग आ जाती है बाजरा में तो उसके बाद इसकी जो गुणवत्ता है उसमें कमी आनी शुरू हो जाती है। और ख़ास करके जैसे मैंने नेपियर ग्रास की बात करी तो नेपियर भी बहुत अच्छी ग्रास है, इसको हम एलिफेंट ग्रास भी कहते हैं। इसकी बढ़वार बहुत तेज़ होती है और यह जो है आपको इसकी जो कटिंग होती है वो भी आप साल में पाँच से छः ले सकते हैं। वहीं आप एक संकर किस्म की जो आई हुई है, जो अभी मैंने आपको हाइब्रिड नेपियर ग्रास, यह जो है वो आपके नेपियर और बाजरा को क्रॉस करके बनाई गई है, खास करके चारा के लिए ही। तो अगर यह अपने आप किसान भाइयों अपने खेतों में आप अगर इसको करते हैं, अगर जैसे मैंने कहा कि चारा क्षेत्र में भी कर सकते हैं तो वहाँ आपको उपज कम मिलेगा। अगर सिंचाई की व्यवस्था है तो आपको, तो यह क्या कि इन सभी तरह से अगर आप चारे का प्रबंधन करते हैं तो आप वर्षीय और बहुवर्षीय चारा का अगर आप समायोजन अपने खेतों में करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको जो है इसकी जो पशुओं का जो दूध उत्पादन हुआ या आपका इसकी स्वास्थ्य हुई, या आप जैसे हम सब अभी तो पशुओं से भी गोबर भी लेते हैं, उसके कई वर्मी कंपोस्ट और खाद तैयार करते हैं, तो निश्चित तौर पर और ख़ास करके जब हम चारा प्रबंधन की बात करते हैं किसान भाइयों, तो आप इसमें विशेष ख्याल रखें कि इन चारों के साथ, इन जो चारों फसलों के नाम बताए उसमें आप दलहनी फसलों का भी इस्तेमाल करें, जैसे कि लोबिया।
तो उसमें क्या है, मक्के के साथ आप लोबिया को भी लगाएँ। तो इस तरह से क्या है, या अन्य फसलों ज्वार है तो उसके साथ आप लोबिया को लगाएँ, ताकि क्या है कि जो आपकी दलहनी की जो उसकी गुणवत्ता है चारा की, तो वो भी आपकी बढ़ जाती है। तो इस तरह से अगर चारा का अगर आप समुचित प्रबंधन करें किसान भाइयों, तो आप वर्षों भर आप चारा का आपके खेतों में उपलब्ध होगा। और दूसरी बात क्या, जो मैंने कहा साइलेज का तैयारी करना, तो साइलेज भी तैयार करके आप हरी जो आपकी चारा है इसको आप जो ऑफ सीजन हमारी होती खासकर गर्मियों के मौसम में, तो आप उस समय भी इस चारे का इस्तेमाल करके अपने पशुओं का जो है आहार संतुलित आप रख सकते हैं, उसमें इसकी अहम भूमिका हो जाती है।